हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे 24 feet by 54 feet के प्लोट के बारे में जिसमें नीचे पार्किंग और फिर फर्स फ्लोर और सेकंड फ्लोर यहां पर गीवन है अगर उससे पहले मैं कहना चाहूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तेक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ली चैन कुछ आपको बहुती easy way में सीखने को मिल जाएगा तो आशा करते हूं आप यह वीडियो जुरूर लाइक करेंगे और मेरे चैनल को सब्स्राइब जुरूर करेंगे तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो यह है 24 feet by 54 feet का प्लैन नीचे आप देख सकते हैं पार्किंग और एक common washroom बनाए गया है नीचे यहां पर और एक open to sky यहां पर रखा गया है 3 feet 9 inch by 76 inches का जैसे हम stair से अपना ground floor पर आते हैं तो आप देखेंगे यहां पर drawing room के अंदर आपके यहां पर entry होते है जो 14 feet by 23 feet के round आपका काफी बड़ा आपका drawing room है यहां पर master bedroom है जो south west direction में आप देख सकते हैं यह सेम आपका जो नीचे का portion था washroom अटेच किया गया और यह common washroom रखा गया और open to sky यहां पर रखा गया है यहां पर एक store बनाए गया है 7 feet 9 inch by 7 feet का आप यहां पर देख सकते हैं और kitchen जो हमने प्राइड किया है वह 7 feet 9 inch by 12 feet का यहां पर प्राइड किया है जो 3 3 feet wide passes यहां पर रखा गया है जिसका gate यहां पर balcony की तरफ निकलते हैं यहां पर देख सकते हैं यह आपका balcony की तरफ गेट निकलते हैं 3D में देख पा रहे हैं और यहां पर kitchen है और यह आपका जो children room है उसका आपका यहां पर window लगी भी है और यहां पर study table यहां पर रखी बना सकते हैं इसको देख सकते हैं आपका 3D को तो आशकर तो वीडियो अच्छे लगे होगी अगर वीडियो अच्छे लगे तो please वीडियो को like करें share करें और subscribe करना चैनल को बिलकुल मत भूले thank you so much